khesari का साग बहुत चटपटा लगता है। इसके लिए इसमें से सॉफ्ट वाला पार्ट इसको चुन चुन करके रख लेंगे, अच्छी तरह से धो लेंगे। धो करके बारीक कट कर ली हूँ। साथ ही कट की हूँ दो आलू छोटे छोटे साइज़ में। पैन में डालूँगी सरसों का तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। साथ में डाली हूँ आधा चम्मच पंच फोरन। फोरन चटकने लगा है तो ऐड कर दी हूँ कटे हुए साग और आलू को। अब हाई फ्लेम पे पाँच मिनट तक इसको भूनना है। इस प्रकार से हाई फ्लेम पर भून लेंगे। थोड़ा सा जब सॉफ्ट हो जाएगा, इस तरह से बन रहा है, तब तक हम मसाला की तैयारी कर लेते हैं। मसाले में ली हूँ तीन चम्मच के करीब पीला वाला सरसों, थोड़ी सी हरी मिर्ची और लहसुन। मिर्ची आप अपने स्वाद के अनुसार डालें, अगर ज़्यादा तीखा पसंद है तो ज़्यादा डालिए। इस तरह से पेस्ट बना ली हूँ। हल्का सा भून गया है हमारा साग और आलू, तब ऐड कर दूँगी मसालों को। साथ ही ऐड की हूँ नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर। तेज़ फ्लेम पे इसको भूनना है थोड़ी देर तक, आठ दस मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। अच्छे से भूनेंगे तभी इसका अच्छा स्वाद आएगा। इस प्रकार से भून लेंगे और ढक करके बीच बीच में चलाते रहना है। बहुत अच्छी लगती है ये साग बन करके, बहुत अच्छी तैयार होती है। इस प्रकार से जब इसका पूरा पानी सूख जाए, अच्छे से भुना जाए, बिल्कुल पक के रेडी हो गया है साग, तो आप भी ज़रूर बनाइएगा। बहुत चटपटी लगती है, इसका स्वाद बिल्कुल छोटी मछली की तरह आता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Okay, bye.